हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं CHAUBEY STUDY ZONE। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं और पढ़ने वाले हैं सामान्य ज्ञान। दोस्तों सबसे पहले मैं बता दूं, ये जितने सारे आपको परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न हैं वही प्रश्न आपको आज के वीडियो में होने वाली है। तो आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। और दोस्तों आप लोग को ये भी बताना है कि आप लोगों का कितना आंसर सही हो रहा है इसमें से और कितना आप लोगों का गलत हो रहा है। तो आज हम लोग टॉप फिफ्टीन क्वेश्चनों को देखेंगे, उससे उसके साथ साथ अदर्स भी कुछ क्वेश्चनों को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों, ये सभी परीक्षाओं में पूछी गई प्रश्न हैं बिहार के। तो चलिए चलते हैं प्रश्न की तरफ। और दोस्तों इस चैनल पर नए हैं तो एक बार चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कर लीजिएगा। देखिए ये देखिए दोस्तों, पहला प्रश्न आ गया, बौद्ध संघ की स्थापना कहाँ हुई थी? Option A Bodh Gaya, option B Sarnath, option C Lumbini और ऑप्शन डी नालंदा। तो बौद्ध संघ की स्थापना दोस्तों कहाँ पे हुई थी? और ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है बिहार के एसएससी में, बिहार पुलिस में भी पूछा गया है। तो इसका दोस्तों सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, सारनाथ में हुआ था। ठीक है, और आप लोग भी जरूर कमेंट करिएगा कि आप लोगों का कितना प्रश्न सही हो रहा है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। वैशाली की नगरवधू का क्या नाम था? Option A Mandakini, option B Ambala, option C Amrapali और ऑप्शन डी सुकन्या। तो जो वैशाली की नगरवधू का नाम क्या था दोस्तों? तो इसका सही आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? आप लोग जरूर कमेंट करिएगा। तो इसका दोस्तों जो सही आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, आम्रपाली। चलिए अगले प्रश्नों की तरफ चलते हैं। निम्न में से कौशल की राजधानी कहाँ थी? और दोस्तों देखिए कौशल की राजधानी अभी यूपी पुलिस में भी पूछा गया प्रश्न है। Option A Shravasti, option B Sarnath, option C Lumbini और ऑप्शन डी वैशाली। तो दोस्तों इसमें से सही आंसर कौन सा हो जाएगा? आप लोग सही आंसर बताइए। ठीक है दोस्तों, तो देखिए कौशल की जो राजधानी थी इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों आपको ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर दोस्तों ये सही हो जाएगा, ये जो है श्रावस्ती है, वहीं पे कौशल की राजधानी थी। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। पूर्व ऐतिहासिक स्थल चिरांद वर्तमान के किस जिले में स्थित है? Option A Munger, option B Patna, option C Saran और ऑप्शन डी वैशाली। तो जो पूर्व ऐतिहासिक चिरांद वर्तमान के किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और अभी कुछ टाइम पहले आपको बीपीएससी में प्रश्न देखने को मिला होगा, जो लोग अगर बीपीएससी के प्रश्न परीक्षा दिए होंगे उनके लिए। तो चलिए अगले प्रश्नों की तरफ चलते हैं। तो इसका दोस्तों सही आंसर क्या हो जाएगा? आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, ये सारण हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। निम्न में किस स्थल से स्तंभ लेख प्राप्त हुए हैं? Option A Rampurva, option B Chandan Pir Pahari, ठीक है, ऑप्शन डी लौरिया आर्यराज और option D Vaishali, option C Lauriya Aryakraj और ऑप्शन डी वैशाली। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा पांचवा का? तो पांचवा का सही आंसर दोस्तों देखिए ये हो जाएगा रामपुरवा। चलिए अगले प्रश्नों की तरफ चलते हैं। बिहार में पाए गए मौर्य अभिलेख की भाषा थी? Option A Sanskrit, option B Prakrit, option C Magadhi और ऑप्शन डी अवधी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बिहार में पाए गए मौर्य अभिलेख की भाषा कौन सी थी? और ये भी दोस्तों देखिए प्रश्न पूछा गया प्रश्न है, तो इसका कौन से भाषा में पाया गया दोस्तों? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, प्राकृत।
ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। प्रश्न नंबर सेवन है, बिहार के किस स्थान में यक्ष प्रतिमा प्राप्त हुई है? Option A Bhagalpur, option B Munger और ऑप्शन सी सासाराम और ऑप्शन डी पटना। तो इसका जो सही आंसर दोस्तों सातवां का क्या हो जाएगा? तो इसका दोस्तों सही आंसर आप लोग जरूर कमेंट करिएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पटना। चलिए अगले प्रश्नों की तरफ चलते हैं। ऑप्शन नंबर डी सही था उसका सात का। आठवां प्रश्न देखेंगे, प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन कब हुआ था? ऑप्शन ए चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, ऑप्शन बी चार सौ सतासी ईसा पूर्व, ऑप्शन सी चार सौ तिहत्तर ईसा पूर्व, ऑप्शन डी चार सौ पचासी ईसा पूर्व। तो इसका सही आंसर दोस्तों देखिए कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। वहीं अगर पूछे कि द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन कब हुआ था, तो ये हुआ था तीन सौ तिरासी में और प्रथम हुआ था चार सौ चौरासी में, चार सौ तिरासी में, और तृतीय अगर पूछ देगा तो दो सौ उनचास ईसा पूर्व में हुआ था और चौथी पूछ देगा तो आपका पंचानवे ईसा में हुआ था। ठीक है, तो देखिए बौद्ध प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन कब हुआ था, द्वितीय का कब हुआ था, द्वितीय का तीन सौ तिरासी याद कर लेंगे, तृतीय का दो सौ उनचास याद कर लेंगे और चौथी का नाइन्टी फाइव यानी पंचानवे ईसा याद कर लेंगे। चलिए देखिए दोस्तों दोस्तों एक ही से कितने प्रश्न बन रहे हैं। अब चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। प्रथम बौद्ध संगीति का अध्यक्ष कौन थे? Option A Ajatashatru, option B Vasumitra, option C Sarvakami और ऑप्शन डी महाकश्यप। तो दोस्तों देखिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। आप लोग भी कमेंट करते रहिएगा। और दोस्तों इस चैनल पर नए हैं तो एक बार चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कर लीजिए। और आपको इस चैनल पर रोज़ सुबह और शाम को वीडियो देखने को मिलेगा। इसके साथ ही साथ आपको 25 जनवरी से लाइव क्लासेस भी देखने को मिलेगी। बहुत ही जल्द मैं उसको कोशिश कर रहा हूँ लाइव क्लास चलाने के लिए, जिससे हम लोग का प्रैक्टिस सेट भी होता रहेगा और इसके साथ हम लोग का एक्सपीरियंस भी बढ़ता रहेगा, हम लोग का मतलब नॉलेज बढ़ता रहेगा। क्योंकि दोस्तों उसमें बहुत सारे लोग डिस्कस करते रहते हैं तो उससे अपनी नॉलेज भी बढ़ती है, इसलिए चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ हुआ था? ऑप्शन है राजगीर, ऑप्शन बी पटना और ऑप्शन सी वैशाली और ऑप्शन डी नालंदा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? दस का। तो दस का दोस्तों देखिए सही आंसर हो जाएगा, दस का सही आंसर क्या हो जाएगा? आप लोग जरूर कमेंट करिएगा। तो दस का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों देखिए वैशाली हो जाएगा। ठीक है, वैशाली डिस्ट्रिक्ट। चलिए पटना के पटना में महावीर आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? Option A Mohammad Hussain, option B Vilayat Ali, option C Inayat Ali और ऑप्शन डी बी और सी दोनों। तो इसका दोस्तों सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? दोस्तों जो सही इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। विलायत अली भी थी और इनायत अली भी थे। ठीक है, यानी कि दोनों ने इस नेतृत्व किया था। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलिए। इनमें से बिरसा मुंडा का जन्म कब हुआ था? ऑप्शन ए अठारह सौ पचहत्तर, ऑप्शन बी अठारह सौ इकहत्तर, ऑप्शन सी अठारह सौ पैंसठ और ऑप्शन डी अठारह सौ तिहत्तर। तो चलिए इसका सही आंसर बताइए और कमेंट भी करिए।
तो इसका जो सबसे बिरसा मुंडा मुंडा जी का जो जन्म हुआ था और जिनके नाम पर जानते हैं झारखंड में एक यूनिवर्सिटी है जो हम लोग का कृषि का यूनिवर्सिटी है, एग्रीकल्चर विश्वविद्यालय वहाँ पे, तो इन्हीं के नाम से है, ठीक है। तो चलिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, हम लोग सही आंसर देखेंगे तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, अठारह सौ पचहत्तर। चलिए टाना भगत आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? ऑप्शन ए उन्नीस सौ दस में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ सत्ताईस में, ऑप्शन सी उन्नीस सौ चौदह और ऑप्शन डी उन्नीस सौ अठारह में। तो टाना भगत आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी, इसका सही आंसर बताइए आप लोग कमेंट करके। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, उन्नीस सौ चौदह में टाना भगत आंदोलन की शुरुआत हुई थी और ये बहुत बार परीक्षाओं में आपका पूछा गया प्रश्न है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। बहावी आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? ऑप्शन है Abdul Wahab, option B Mohammad Ghalib, option C Akram Wahab और ऑप्शन डी दानिश वहाब। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा अब्दुल वहाब, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका ये सही हो जाएगा। आप इसका करेक्ट जो आंसर है ये है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। सासाराम किस नदी के किनारे बसा है? तो दोस्तों देखिए बहुत सारे परीक्षाओं में आपको नदी के किनारे बसे जिले का या शहर का नाम पूछा जाता है, तो आप अपने लोगों को उसके बारे में भी पढ़ना जरूरी है। और एक दिन हम लोग पूरे डिटेल्स शहर के, के आसपास में जो बसे हुए नदियाँ हैं, सॉरी नदियों के, के पास बसे हुए जो शहर हैं, इसके साथ साथ आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट है या किस डिस्ट्रिक्ट में सबसे अधिक नदियाँ हैं, इस सारे डिटेल्स आप लोग एक बार भौगोलिक पढ़ने वाले हैं। तो इसके लिए मैं बता दूंगा एक दिन इसका स्पेशल क्लास होने वाली है, तो आप लोग जरूर रहिएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। यहीं पे सासाराम किस नदी के किनारे स्थित है? देखिए यहाँ पे जो प्रश्न है इसी से रिलेटेड है। तो ऑप्शन है गंगा नदी, ऑप्शन बी सोन नदी, ऑप्शन सी नर्मदा नदी और ऑप्शन डी गंडक नदी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, सोन नदी है। चलिए अब दोस्तों यहाँ पे एक, एक नदी दिया हुआ नर्मदा नदी। नर्मदा नदी देखिए, नर्मदा नदी सबसे अधिक और कहाँ की सबसे फेमस नदी है, ये तीनों आपको बिहार में नदी मिल जाएंगी। पर ये जो नर्मदा नदी है कभी बिहार में नहीं मिले, क्योंकि ये मध्य प्रदेश की सबसे अधिक सर्वाधिक क्षेत्र जो एरिया में है ये मध्य प्रदेश में है और इनकी टोटल तेरह सत तेरह सौ सतहत्तर, ठीक है, तेरह सौ सतहत्तर मीटर की किलोमीटर की ये नदियाँ हैं। और दोस्तों देखिए इसके साथ ही नर्मदा की सबसे फेमस नदी है और नर्मदा के इसको मुख्य अंग माना जाता है नदियों में सिंचाई का, तो इसलिए और बहुत ही फेमस जगह भी है क्योंकि यहाँ पे पूजन वूजन भी होती है, यहाँ पे हेड वहाँ पे मतलब कि फेस्टिवल के लोग बहुत ज़्यादा लोग तौर पे मनाता भी है वहाँ पे। तो चलिए दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो एक बार चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें और कई किसी भी प्रकार का इसमें त्रुटि पाई जाती है इस वीडियो में तो आप लोग जरूर कमेंट करें। इसके साथ ही साथ ये आपका अभी अपना पहला डेमो क्लास था, अब आपका कल से रेगुलर क्लास हो जाएगी। एग्रीकल्चर का भी वीडियो आपका पड़ गया होगा, एक वीडियो डाले हैं और एक हिंदी का भी डाले हैं, एक सामान्य ज्ञान का भी डाले हैं, तो आप लोग जरूर इसको देखिए और कमेंट करिए और बताइए कि आप लोग का भी कितना प्रश्न सही हो रहा है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद दोस्तों, जय भारत।